हाँ जी, गुड आफ्टरनून। तो ये वीडियो जो है वो सीए फाइनल वाले बच्चों के लिए नहीं है एक्चुअल में। ये जो बनाया गया है Cma Final जिनका जुलाई में अटेम्प्ट है उन बच्चों को के लिए है। तो जो सीए फाइनल वाले बच्चे देख भी रहे वीडियो तो ये उनके काम का नहीं है, तो अपना टाइम खराब ना करें। तो अब मैं आ जाता हूँ Cma Final वाले बच्चों के। Cma Final में जैसा कि हमारा जूम में डिस्कशन हुआ था कि आपको जो रिवीजन करना है वो डेरिवेटिव का जो सीए फाइनल का रिवीजन वीडियो डला हुआ है उससे रिवीजन करना, जो आपने कर लिया होगा, दो दिन का मैंने आपको टाइम दिया। उसके बाद मैंने ये कहा था कि यार हम लोग कुछ ऐसा डिस्कशन करें कि यार हमारे पास्ट ईयर्स के सीएमए के पास्ट ईयर्स के क्वेश्चंस कवर्ड हो जाए। तो वही मैं अब करवाने जा रहा हूँ। सीएमए के पास्ट ईयर्स के सारे क्वेश्चंस मैंने ले रखे, क्योंकि कहीं ना कहीं सीए फाइनल और Cma Final में प्रेजेंटेशन में अंतर है। और भी बहुत सारी चीजें जो क्वेश्चन के साथ साथ डिस्कस करूँगा। टारगेट क्या रहेगा? टारगेट रहेगा सिर्फ Cma Final Sfm में हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। जो सीए वालों ने किया हमें जरूरी नहीं है कि वही करना पड़ेगा, हमें थोड़ा सा अलग करना पड़ेगा, वो बातें करना है। और जिन्होंने रिवीजन वीडियो नहीं देखा होगा डेरिवेटिव का, उनका ये वीडियो काम नहीं आएगा, तो उन्हें पहले डेरिवेटिव का रिवीजन वीडियो देखना है जो देखोगे। अगर आपके पास लिंक नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर देता हूँ। जिस नोट्स से आज मैं डिस्कशन कर रहा हूँ उसका पीडीएफ भी मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देता हूँ, तो दोनों चीजें आपको मिल जाएँगी। ठीक है, तो टारगेट ये रहेगा कि पहला काम क्या करोगे, पहला काम ये होगा कि डेरिवेटिव का रिवीजन वीडियो देखोगे जो ऑलरेडी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। दूसरा काम क्या होगा, ये वीडियो देखोगे जो मैं अभी आज बना रहा हूँ। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद कल आप टेस्ट दोगे डेरिवेटिव का Cma Final वाले बच्चे। उसके बाद हम इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट पे आएँगे, तो धीरे धीरे बात करेंगे इन सब चीज। तो स्टार्ट करें लेक्चर। अ, मैं पूरी तरह से डिस्कशन नहीं करूँगा, मैं वो क्वेश्चन डिस्कशन नहीं करूँगा जो ऑलरेडी मैंने रिवीजन में डाल रखा, ठीक। तो बात किसकी हो रही, कौन से टॉपिक की हो रही है, बात हो रही है derivative. Derivative sir Cma Final में किस नाम से है ये चैप्टर? एक कमोडिटी मार्केट करके हैं और इसके अलावा एक कैपिटल मार्केट करके एक, पर नाम में क्या रखा है यार, हमें तो टारगेट यही है कि हमारे क्वेश्चंस कवर हो जाने चाहिए। तो पहला क्वेश्चन उठाया मैंने, ये डेरिवेटिव का क्वेश्चन, दो तीन बातें करूँगा, काम आएगी ये चीज। पहले क्वेश्चन पढ़ ले, फ्यूचर आपका पढ़ा हुआ है तो मुझे ज्यादा समस्या नहीं है, ठीक है। एक बार देखिए क्या है ये क्वेश्चन कब आया था। ये आया था जून 2017 में। कितने नंबर का क्वेश्चन आया था? 8 नंबर का, ठीक है। क्या था क्वेश्चन में? हालाँकि ये क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका हूँ, पर डिस्कस तो कर ले आखिर क्या था। तो इस क्वेश्चन में आपको ए लिमिटेड और ये मिसप्रिंट है, ये बी लिमिटेड, दो कंपनी दिया था, स्पॉट प्राइस दिया हुआ था, ठीक है, डिविडेंड दिया हुआ था, और जो डिविडेंड है वो 2 महीने में मिलने वाला था। और ये वाला इस कंपनी से डिविडेंड कितने महीने में मिलने वाला था? 3 महीने में। रिस्क फ्री इंटरेस्ट, और यहाँ कुछ एक्शन दे रखा है, सेल स्पॉट बाय फ्यूचर। हम फ्यूचर कब खरीदते हैं? जब फ्यूचर अंडर प्राइस होता है तब, कि जब फ्यूचर ओवर प्राइस होता है तब? सर जब अंडर प्राइस होता है तब खरीदते हैं, यही तो हमने किया था, ठीक है। ये क्वेश्चन अच्छा है इसलिए मैं डिस्कस कर रहा हूँ। पहले नंबर पे क्या मांगा था? पहले नंबर पे मांगा था determine the 6 month theoretical forward price, मतलब हमको थियोरेटिकल एफ निकालना, 6 मंथ एफ। इसमें जो सॉल्यूशन दिया है, जो पीडीएफ मैंने दिया उसमें जो सॉल्यूशन दिया है वो मेरा सॉल्यूशन नहीं है, सीएमए इंस्टीट्यूट का सजेस्टेड आंसर है। तो कोशिश यही रहेगी हमारी कि हम सीएमए इंस्टीट्यूट को ही फॉलो करें, क्योंकि यार हमें तो नंबर उसी पे मिलने वाले, ठीक है। तो sir 6 month forward price मांगा था, किस किस का? ए लिमिटेड का और बी लिमिटेड का। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या लिखा, for what value of future contract rate will be the above recommended action be appropriate. इसका मतलब मुझे अभी तक समझ में नहीं आया। सबसे पहला काम है मैं 6 मंथ एफ निकालूं। अब 6 मंथ एफ कैसे निकाला जाए? तो 6 मंथ एफ ये 0 और ये है 6 मंथ। डिविडेंड की स्पॉट प्राइस दिया है, स्पॉट प्राइस कितना दिया? 4550। अब डिविडेंड लास्ट में मिलता, फॉर्मूला क्या था एफ निकालने का? सर एफ निकालने का था एस ई माइनस डी, ऐसा कुछ करते थे ना यार, याद है आपको? नॉर्मल फॉर्मूला बताता हूँ। नॉर्मल, नॉर्मल फॉर्मूला था 1 प्लस आर माइनस डी, ऐसा करते थे। उस समय डी कहाँ मिलता था? डिविडेंड यहाँ मिलता था। लेकिन भाई इस क्वेश्चन में डिविडेंड जो मिल रहा है वो तो यहाँ मिल रहा है, 2 महीने में ही डिविडेंड मिल रहा है, और डिविडेंड कितना मिल रहा है? 50 रुपए। क्या किया जाए? किया ये जाता है, या तो आप इसको फ्यूचर में पहुँचा दो और डी माइनस कर दो, या तो बिल्कुल सिंपल तरीका है भाई, आप इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल के यहाँ से माइनस कर दो और फिर जो भी आएगा उसको फ्यूचर में पहुँचा दो। मैं डिस्कस कर चुका हूँ, जैसे हम कमोडिटी फ्यूचर में करते थे ऐसा कुछ। हाँ सर, इसमें से डिविडेंड माइनस ही तो करना है, तो या तो इसको 4 महीने का फ्यूचर वैल्यू निकाल लो या तो 2 महीने का प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो। सीएमए इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा है? प्रेजेंट वैल्यू निकाला है, डिविडेंड का प्रेजेंट वैल्यू निकाला है और प्रेजेंट वैल्यू इसमें से माइनस कर दिया।
उसका नाम दिया उसने एडजस्टेड स्पॉट प्राइस, और फिर उसने उसका फ्यूचर वैल्यू निकाला। बस एक अंतर है, समझना ठीक से। सीएमए इंस्टीट्यूट ने डेरिवेटिव के जितने भी क्वेश्चंस हैं, चाहे वो ऑप्शंस के क्वेश्चंस हो, चाहे वो फ्यूचर के क्वेश्चंस हो, चाहे कोई भी क्वेश्चन क्यों ना हो, उन्होंने कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग यूज किया है। जबकि सीए इंस्टीट्यूट में ऐसा नहीं होता है। सीए इंस्टीट्यूट में बताता है कि कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग यूज कीजिए तभी करते हैं। तो अगर मेरे रिवीजन वीडियो में देखोगे तो वो तो सीए के हिसाब से है। तो एक बात कान खोल के खोल के सुन लो, एक इंपॉर्टेंट, कि आपको डेरिवेटिव में कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग ही यूज करना है, चाहे क्वेश्चन कहे चाहे क्वेश्चन नहीं कहे। ठीक, तो अब मैं सीधा सॉल्यूशन पे चलूं, बस यही बात करनी थी। और सॉल्यूशन ये आपके पास है, मैं सॉल्व बनाऊंगा नहीं, ऐसे बनाने जाऊंगा तो पता लगा कि चार पांच घंटे वीडियो में ही चला गया, उतना टाइम नहीं। स्पॉट प्राइस दिया है, डिविडेंड दिया है पचास रुपए, और इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। रेट कितना दिया, नौ परसेंट, तो दो महीने का रेट नौ इंटू टू बाई ट्वेल्व, तो सर वन पॉइंट फाइव परसेंट आया, तो पचास divided by E zero point zero one five करना पड़ेगा। और ये कैसे निकाला जाता है, इसका वैल्यू दिया रहेगा क्वेश्चन में, नहीं दिया रहेगा तो कैसे निकाला जाता है वो तो मैं ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ, फोर जीरो नाइन सिक्स वाला। ठीक है, तो इससे डिविडेंड की क्या निकलेगा, प्रेजेंट वैल्यू निकल जाएगा जो इन्होंने निकाला होगा जीरो पॉइंट जीरो वन फाइव, तो डिविडेंड की प्रेजेंट वैल्यू निकाल लिया four point nine, forty nine point two five six. फिर इसको चार हजार पांच सौ पचास से माइनस कर दिया तो ये आ गया, इसका नाम उसने लिखा एडजस्टेड स्पॉट प्राइस, और फिर इसको क्या कर दिया उसने, फ्यूचर वैल्यू निकाल लिया, और फ्यूचर वैल्यू आ गया फोर सेवन, ये एफ आ गया, F theoretical F, F four seven zero seven point nine one है, मैं इतना लिख, कोई दिक्कत है कि यहाँ तक? ऐसे ही मतलब सर देखा जाए तो उन्होंने एफ निकाल लिया, इसका एफ निकाला फोर सेवन जीरो सेवन, और इसका एफ निकाला है थ्री फिफ्टी सिक्स। मैं राउंडेड ऑफ करके लिख रहा हूं, आप प्रॉपर लिखना, यहां तक ठीक है? हाँ बोलो। हाँ ठीक है सर, पर सर ठीक है ये तो है, पर ये बाद में क्या मांग रहा है ये समझाने की कोशिश करो। इन भाई साहब ने क्या किया, इन्होंने बाय फ्यूचर किया है। फ्यूचर क्यों बाय किया?
और फ्यूचर बाई किया तो सही किया कि गलत किया, और वो पूछ रहा है क्या आखिर एक्चुअल रेट रहा होगा कि इन्होंने फ्यूचर बाई किया, ये कब फायदे में रहेगा, फ्यूचर बाई करना अच्छा है तो बोले क्या हुआ होगा कि इन्होंने इसका, इन्होंने जो एक्शन किया वो सही किया, कैसे माने? तो सर हमारे हिसाब से एफ ये है, फ्यूचर अंडर प्राइस होगा तो बाई करेंगे, ये बात है, मतलब इससे कम होगा तो बाई करेंगे। It means actual future price क्या होना चाहिए, इससे कम अंडर प्राइस, और यहाँ एक्चुअल फ्यूचर प्राइस क्या होना चाहिए, इससे ज्यादा। तो वो ये पूछ रहा है what value of future contract rate will be above recommended action be appropriate. ये अप्रोप्रिएट कब माना जाएगा? ये अप्रोप्रिएट तभी माना जाएगा जब, क्योंकि बाई कर रहे हो तो एक्चुअल फ्यूचर प्राइस इससे कम, ठीक, यही आपको लिखना था, ये लिखा होगा उन्होंने, लिख लो अच्छे से। अप्रोप्रिएट कब माना जाएगा, जब कम होगा तब, और यहां जब ज्यादा होगा तब, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या बोला था, व्हाट योर आंसर भी, क्या होता अगर डिविडेंड ही नहीं होता, तो अगर डिविडेंड ही नहीं होता तो डिविडेंड को हम वैसे भी उड़ा देते, इसी का फ्यूचर वैल्यू निकाल लेते, बात खत्म हो जाती। तो वही उन्होंने यहाँ भी सीधा सीधा फ्यूचर वैल्यू निकाला और आंसर निकाला, ठीक है। तो भाई और एक एक्सपीरियंस, सीए में, में कमोडिटी फ्यूचर के ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, कमोडिटी फ्यूचर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो बस इसी पे आपको फोकस करना, कमोडिटी फ्यूचर पे फोकस मैं करवा रहा हूं, साथ साथ करवा रहा हूं जितना हो सकता। Question number two, question number two, question number two already मैंने रिवीजन में कवर करवा रखा है, तो एज सच इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ये कब आया था, जून 2017, 8 नंबर का, और कुछ नहीं, कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन के विषय में पूछ रहा है आपसे, इजीली बन जाएगा, इस मैटर पे मुझे डिस्कशन नहीं करना, ठीक है। हालांकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन एक बार नहीं बहुत बार आया। क्वेश्चन नंबर 3, ये भी ऑलरेडी मैंने रिवीजन वीडियो में करवा रखा, तो इस क्वेश्चन पे भी मैं बात नहीं करूंगा। जो क्वेश्चन आपसे आसानी से बन जाएंगे उस पे बात नहीं करूंगा। ये क्वेश्चन रिवीजन वीडियो में है तो सर ठीक है ना सर, वही फॉलो कर रहे ले, बस एक बात का ध्यान रखना कि आपको, आपको कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग यूज करना है, जो कि मैंने रिवीजन में नॉर्मल यूज किया होगा, आपको कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग यूज, बस बाकी सॉल्यूशन आपके पास में है। क्वेश्चन नंबर 3 पे ज्यादा बात ना हो तो ज्यादा अच्छा। क्वेश्चन नंबर 4।
क्वेश्चन नंबर फोर कितने नंबर का क्वेश्चन आया था? पाँच नंबर का, जून 2017। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या था जरा देखिए। अच्छा क्वेश्चन है, question investment manager company want to hedge portfolio, कितने का पोर्टफोलियो है? पंद्रह करोड़। कॉन्ट्रैक्ट साइज है सौ। इंडेक्स करंटली कोटेड कितने में है? Nine one two zero. Beta कितना दिया है? Point eight. Beta of index में be one. How many contract to be, मतलब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स निकालना है। याद है नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स का formula? Yes sir, target beta minus beta of portfolio. यहाँ क्या करते थे? Value of portfolio divided by beta of future, नहीं F, F into beta of future और, अ, इंटू एम करते थे, और क्या करते थे? बीटा ऑफ फ्यूचर, ऐसा कुछ करते थे। याद है नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स? तो इसमें अगर देखा जाए तो वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो कितना है सर? पंद्रह करोड़, मतलब पंद्रह सौ लाख। टारगेट बीटा कुछ ना दिया है तो हम क्या लेते थे? जीरो और पॉइंट एट कर देते थे, और डिवाइड किससे करते थे सर? डिवाइड करते थे हम लोग नाइन वन टू जीरो और यहाँ सौ इंटू वन, तो शॉर्ट पोजीशन आ जाएगा। नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स एक बार देख लें क्या? यस, पंद्रह सौ lakh into point eight divided by nine one two zero divided by सौ, तो अप्रोक्स आ रहा वन थर्टी वन कॉन्ट्रैक्ट, तो one thirty two contract short. Simple था। इस क्वेश्चन में कुछ ऐसा था नहीं समझाने वाला, मैंने बेकार में कैलकुलेशन करवाया, मैं इसको स्किप भी करवा सकता, ठीक है। ये उन्हीं से बनेगा जिन्होंने पहले किया होगा रिवीजन। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाँ ये क्वेश्चन है जिसपे डिस्प्यूट है, तो सीएमए वाले बच्चे ध्यान देंगे प्लीज, क्वेश्चन नंबर फाइव पर ध्यान देंगे, करना कैसे है। सीए इंस्टीट्यूट इस क्वेश्चन को किसी और तरीके से करवाता है, सीएमए इंस्टीट्यूट किसी और तरीके से करवाता है, बस। तो इस क्वेश्चन पे आपको फोकस करना है, गलती मत करना। जो बच्चे सीए के लेक्चर देख रहे हैं डेरिवेटिव के, सीए के रिवीजन लेक्चर देख रहे हैं, वो फंस जाएँगे, इसलिए ध्यान से काम। ये क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि किया नहीं है, ऑलरेडी किया हुआ है। पीएससी इंडेक्स दे रखा है, वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो, आरएफ दिया, डिविडेंड दिया, बीटा ऑफ पोर्टफोलियो दिया हुआ है, और क्या मांग रहा है? मांग रहा है assume that a future contract fifty units है फोर, ये लाइन इंपॉर्टेंट थी, इस पे मैंने बहुत मेहनत करवाया था। Four month maturity is used to hedge the portfolio over the next three months, याद है?
मैं कौन सा एफ यूज कर रहा हूं, फोर मंथ वाला। हालांकि मुझे सेटलमेंट कब करना है, थ्री मंथ में, डिस्कशन किया हुआ है डिटेल में। तो करना क्या, करना कुछ नहीं है, मुझे फोर मंथ एफ निकालना है, निकाल सकते हो। और फोर मंथ एफ आ गया two five two five zero, discuss कर चुका हूं, इसमें कोई दिक्कत थी कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस यहाँ कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग यूज करना है, ठीक। मैं रिवीजन वीडियो नहीं ले रहा हूं, मैं ये बता रहा हूं कि क्या नहीं करना है, क्या करना है सीएमए वाले बच्चे। उसके बाद क्या करते थे, उसके बाद हमने एफ एफ निकाला। ये कब का एफ निकल गया, अगर मैं देखूं तो ये थ्री मंथ, ये फोर मंथ, तो ये निकला फोर मंथ एफ, और फोर मंथ एफ निकला two five two five zero. और आप उसको यहां सेटल करना चाहते हो तो यहां का हमें एफ पता होना चाहिए। तो वो बताया लास्ट में कि एफ हुआ बाईस हजार पांच सौ, यहां हो गया एफ बाईस हजार पांच सौ। अब सवाल ये है, ये जो इंडेक्स है वो तो तीन महीने वाला है यार, और मैंने आपको बताया था फोर मंथ का फोर मंथ से ही कटना चाहिए, तो इसको कंपैरिजन नहीं करेंगे, इसको एक महीने बढ़ा के करेंगे तब, ऐसा समझाया था ना आपको, काश आपको याद हो। सीएमए इंस्टीट्यूट ने, सीए इंस्टीट्यूट क्या करता है, सीए इंस्टीट्यूट एक्चुअल एफ निकालता है फोर मंथ का फोर मंथ से काटने के लिए। लेकिन सीएमए में काम क्या होने वाला है सुनो, आपका कौन सा पोजीशन था मैं डिटेल नहीं पढ़ूं, आपका शॉर्ट पोजीशन रहा होगा, शॉर्ट पोजीशन। तो सर यहां फायदा होगा, इसको कम होने पे फायदा, तो इसको कंपैरिजन हम निकाल कैलकुलेट करते थे, सीएमए इंस्टीट्यूट कैलकुलेट नहीं कर रहा और आपको भी ऐसे ही करना। सीएमए इंस्टीट्यूट इसका इसी के साथ कंपैरिजन कर रहा है, बस ये एक इंपॉर्टेंट बात है। मतलब उसने सीधा इससे ये माइनस कर दिया, बोले दो हजार सात सौ पचास का फायदा, ठीक है। मैं क्यों करवा रहा हूं ये सब, सिर्फ इसलिए करवा रहा हूं कि आपसे गलती ना हो एग्जाम में। जिन्होंने सीए के लेक्चर देखे होंगे, चाहे मेरे चाहे किसी के, सीए के लेक्चर देखे होंगे, उनके साथ दिक्कत, उनको ऐसे काम करना पड़ेगा। सर ये तो गलत है, गलत हो ना जाने दो भाई, नंबर चाहिए हमको, नंबर तभी मिलेगा जब आप एज पर सीए में करोगे, तब ज्यादा अच्छा। जो टोटली गलत है उसको मैं बोल दूंगा कि यार ऐसे नहीं करना, पर ये आपको यहां काम कैसे करना, आपको कंपैरिजन इससे करना है, ठीक है, ठीक है सर, चले आगे, बाकी तो आप कर लोगे। Question number six, simple question था, क्वेश्चन नंबर सिक्स में कुछ खास बात नहीं थी। एक बार देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या था, एक बार रीड कर ले रहा हूं, अगर मुझे ऐसा लगेगा कि कुछ गड़बड़ है तो मैं आपको डिस्कस करूंगा, नहीं तो सीधा सीधा।
बीटा मैनेजमेंट का क्वेश्चन था, नंबर ऑफ शेयर्स दिया है, स्टॉक का प्राइस दिया है, बीटा तो पोर्टफोलियो का बीटा निकाल ही सकते हो, ये निकल गया पोर्टफोलियो का बीटा। स्पॉट इंडेक्स अभी ये 1350 और ये तेरह सौ बावन, ठीक है। आपको पोर्टफोलियो डिक्रीज करना पॉइंट एट से, ठीक है, तो हमारा फॉर्मूला मालूम है हमको। वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो कितना है, ये दिख रहा तेरह सौ लाख, अगर मैं करूं तेरह सौ लाख, टारगेट बीटा कितना रखना पॉइंट एट, और ये कितना आया वन पॉइंट वन नाइन। एफ कितना लेना है, याद रखना ये मत ले लेना गलती से, one three five two into नीचे क्या आ जाएगा F F F F F तो गया, मल्टीप्लायर कुछ दिया है कि भाई ये दिया सर सौ इंटू वन तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्टर है। टारगेट बीटा अगर वन पॉइंट फाइव है तो यहाँ वन पॉइंट फाइव लिख दें, बस बात खत्म, ठीक है, हो जाएगा। इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं है, ये क्वेश्चन आप छोड़ सकते हो, ये ऑलरेडी मैंने करवा, हालांकि ये दस नंबर का क्वेश्चन आया था जून दो हज़ार चौदह में, ठीक है। इस क्वेश्चन में कुछ खास बात नहीं। सर ये क्या चीज़ है, ये कुछ नहीं है, ये गलत मिसप्रिंट है, एनपीवी, कैपिटल वेस्टिंग का यहाँ प्रिंट हो गए हैं, आप इसे उड़ा दीजिए। Question number seven, question number seven forex में करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन हमको यहाँ नहीं करना है, ये करेंसी ऑप्शन का क्वेश्चन है तो हम फॉरेक्स में करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है जी। चलिए आगे, क्वेश्चन नंबर एट बीएसएम का क्वेश्चन। बीएसएम याद है कब आया था सर बीएसएम का क्वेश्चन? पांच नंबर का जून दो हज़ार तेरह में आया था, जून दो हज़ार तेरह। कॉल ऑप्शन का वैल्यू निकालना है, तो पता है बीएसएम में कॉल ऑप्शन का वैल्यू कैसे निकालते हैं sir? S zero into N D one minus into N D two. S zero पता है कि yes sir, S zero S zero S zero forty seven, ये फोर्टी सेवन। अब मुझे चाहिए एन डी वन, यहां वैल्यू दिया हुआ है, मैं सीधा भी लिख सकता हूं, पर प्लीज पांच नंबर का क्वेश्चन है, डी वन निकालना, और नो डाउट डी वन इतना ही आ जाएगा हमारा point six one seven two, ये आ जाएगा डी वन, यहाँ कैलकुलेशन ये आ गया D one point six one seven two. और ऐसे ही क्या निकालोगे डी टू, और फिर क्या करना, आप आंसर लिख देना सीधा सीधा, इसका वैल्यू दिया हुआ है, सीधा मल्टीप्लाई करना आंसर निकल जाएगा। तो बीएसएम में इस क्वेश्चन में कुछ अलग था कि सर जो आपने पढ़ा है इस क्वेश्चन में कुछ अलग नहीं, ठीक है जी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, the following information is available for call option. Time दिया थ्री मंथ, आर एफ दिया, एक्सरसाइज प्राइस दिया है, स्टॉक प्राइस दिया, कॉल प्राइस दिया, वैल्यू पुट निकालना, पुट कॉल पैरिटी लगाएँगे। पुट कॉल पैरिटी का इक्वेशन मालूम है आपको? Yes, S zero plus P zero C zero plus present value of exercise price. याद रखना कि आपको कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग ही यूज करना है, बस एक ही अंतर आएगा, बाकी सब चीज दिया। सर कैसे पता लगा कि पुट कॉल पैरिटी लगाई, ये भी इंपॉर्टेंट है। जब भी कॉल ऑप्शन का दिया रहेगा ना प्राइस, कॉल ऑप्शन का प्रीमियम दिया रहेगा और पुट का मांगेगा, तो आपको तो पुट कॉल पैरिटी ही लगाना चाहिए। ठीक है जी, इस क्वेश्चन में कुछ नहीं था कि कुछ अलग, मैं, मैं बात किसकी कर रहा हूं कि कुछ अलग है क्या, बस। क्वेश्चन नंबर टेन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन इंपॉर्टेंट है, अलग है इसमें। सुनो, ये क्वेश्चन आईसीएआई इंस्टीट्यूट का, आईसीएआई का भी है, सेम क्वेश्चन कई बार पूछा है, और सीएमए में भी सेम क्वेश्चन कई बार पूछा है। खास बात है दोनों में आंसर अलग-अलग। हमें कौन सा करना है? हमें करना है सीएमए इंस्टीट्यूट। देखते हैं क्या है, क्या किया है आईसीएआई ने, क्या किया है सीएमए इंस्टीट्यूट ने, और हमें सीएमए फॉलो करना है, दैट्स इट। परचेस किया four month call option, current market price है आपका किया हुआ है, बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं है। प्रीमियम कितना है दस, बोल रहा है कि प्राइस ये ये हो सकता है, ठीक है जी। आपको निकालना एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस, वो तो निकल जाएगा मल्टीप्लाई करके एक्सपेक्टेड शेयर प्राइस निकल जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं। पॉइंट नंबर टू में दिक्कत है जो मुझे डिस्कस करना। Point number two, value of call at the end of four month if expected price prevail. याद रखना एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल नहीं लिखा है सीए इंस्टीट्यूट में, यहाँ जो शब्द लिखा रहता है वो रहता है एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल। इसका मतलब अगर यहाँ जो है यहाँ एक्सरसाइज प्राइस ही हो, एक्सरसाइज प्राइस कितना दिया वन फिफ्टी, अगर ये वन फिफ्टी है तो याद रखो उसमें आंसर जीरो है, सीए इंस्टीट्यूट में जीरो है, जबकि आपके यहाँ शब्द जो लिखा वो लिखा एक्सपेक्टेड प्राइस प्रीवेल। इसका मतलब जब आपने एक्सपेक्टेड प्राइस निकाला होगा या वैल्यू निकाला है, एक्सपेक्टेड प्राइस निकाला है तो एक सौ साठ रुपए पचास पैसे, तो यहाँ वैल्यू ऑफ कॉल कैसे निकलेगा? वैल्यू ऑफ कॉल एक सौ साठ रुपए पचास पैसे माइनस क्या कर देना एक सौ पचास रुपए, तो यहाँ आ जाएगा सिंस कॉल एक्सरसाइज होगा नहीं होगा वो आ गया दस रुपए पचास पैसे। याद रखना शब्द क्या लिखा, एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल नहीं, एक्सपेक्टेड प्राइस प्रीवेल। ठीक है, समझ गए हो, जिन्होंने रिवीजन किया उन्हें समझ में आ रहा होगा। आईसीएआई ने यहाँ जीरो क्यों लिखा था? क्योंकि शब्द जो लिखे थे वो लिखा था एक्सरसाइज प्राइस प्रीवेल, बस, बाकी तो फिर कर लोगे, फिर कोई दिक्कत नहीं। ठीक है जी।
Question number eleven option strategy पे था। Question number eleven option strategy, बताइए कि कौन सी स्ट्रेटजी है। अगर एक कॉल और एक पुट है, स्ट्राइक प्राइस समान है, पीरियड भी सेम है। याद करो मैंने करवाया था, अगर आपको ऐसा लग रहा मार्केट बढ़ने वाला है कि कम होने वाला है, तो फिर पता नहीं कि किधर जाने वाला, पर कुछ होने वाला है, तो आप कॉल और पुट दोनों खरीदते थे सेम स्ट्राइक प्राइस पे, उसका नाम था स्ट्रैडल। तो इस स्ट्रेटजी का नाम क्या होगा? स्ट्रैडल। अगर एक कॉल और एक पुट खरीद रहे हो अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस पे, तो उसका नाम क्या था? स्ट्रैंगल्स। एक क्या था? स्ट्रैप, जहां दो कॉल हो। एक क्या था? स्ट्रिप, जहां एक कॉल हो। तो वही इन्होंने किया, तो कुछ स्पेशल नहीं है, it means ये ऑलरेडी हमारा किया हुआ, तो दिक्कत। Question number twelve put call parity का है, ऑलरेडी मैं करवा चुका हूं। कहाँ करवाया था मैंने? रिवीजन वीडियो में करवा चुका हूं, तो इस मैटर पे भी मैं बात नहीं करूंगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ऑलरेडी है भाई, रिवीजन जिन्होंने देखा उनको पता है कि क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। तो फिर से बोल रहा हूँ, ये लेक्चर देखने से पहले प्लीज आप रिवीजन वीडियो देखो, ज्यादा काम आएगा, ये तो ऐसे ही समझ में नहीं आएगा। तो मुद्दे मुद्दे की बात लिखते हुए चलना कि कहाँ हमें सीएमए इंस्टीट्यूट को फॉलो करना है। दो तीन जगह मैंने बताया कि कहाँ गड़बड़ है, ठीक है जी। ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैं करवा चुका हूँ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन अच्छा क्वेश्चन है जो रिवीजन वीडियो में नहीं है और कमोडिटी फ्यूचर का क्वेश्चन है। हालांकि मैंने रेगुलर क्लास जो सीएमए वाले बच्चे मुझसे क्लास लिए उनको मैं करवाया हूँ ये क्वेश्चन, पर यहाँ भी डिस्कस कर देता हूँ क्योंकि ये मैंने रिवीजन में नहीं डाला है, ये कमोडिटी फ्यूचर का क्वेश्चन है, तो इसको एक बार देख लेते हैं, टेंशन खत्म। ठीक, अच्छा क्वेश्चन है और क्वेश्चन आता है इसलिए मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। डिस्कस करें, तैयार हो? चलो डिस्कस करते हैं। भारत कब आया था एग्जाम में? जून दो हज़ार अठारह। लिखा Bharat oil corporation import crude oil for its requirement on a regular basis, import कर रहा है, ठीक है, किस बात का डर, कहीं बढ़ ना जाए, लॉन्ग पोजीशन बढ़, भाई आप इंपोर्ट कर रहे हैं, आपको जरूरत है, तो आपका फ्यूचर में तो लॉन्ग पोजीशन है ना, स्पॉट में शॉर्ट हो सकता, फ्यूचर में तो लॉन्ग पोजीशन है। Its requirement are estimated hundred ton per month. Of late there has been a surge in the price of oil, ठीक है, the current price अभी क्या चल रहा, पांच हजार पांच सौ पर बैरल। सवाल यह है कि यहाँ जो दिया है वो टन में दिया है और यहाँ दिया है जो प्राइस वो बैरल्स में दिया है, तो वो करना पड़ेगा कन्वर्ट। एक टन में कितना बैरल होता है तो नहीं मालूम, बताएगा नीचे।
एक टन बराबर seven point three three barrel. अगर मैं बैरल में बोलूं रिक्वायरमेंट कितना है तो सौ into seven point three three, तो सर हमें रिक्वायरमेंट है seven three three barrel, barrels. ठीक है, कमोडिटी का एक क्वेश्चन करवा देता हूं तो बाकी क्वेश्चन आपसे मैनेज हो जाएँगे मुझे मूवी। तो डर किस बात का, कहीं बढ़ ना जाए। The firm expect the price to rise in coming, और ऐसा लग रहा है कि 5800 हो जाएगा पक्का। It wants to hedge against the rising price for the sum of its requirement on the month of August. MCX पता है अच्छे से MCX क्या होता है। In India offer future contract in crude oil, the contract size is 100 barrels. Contract size है 100 barrels. And August, August contract is currently traded 5668 per barrels. मतलब आप इस पे बैटिंग कर रहे हो, आप बोल रहे हो कि 5668 से ऊपर जाएगा, इस पर आप बैटिंग कर रहे हो। ठीक है, चले आगे। अब नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट निकालेंगे, देखते हैं क्या बोल रहा है। POC would like to hedge half, ये इंपॉर्टेंट है भाई, half of its exposure in future and leave the other half in market condition. It means वो पूरा की पूरा हेज नहीं कर रहा है, कितना हेज कर रहा, हाफ। It means जो बैटिंग करोगे ना, कौन सा पोजीशन लोगे, लॉन्ग पोजीशन, अपसाइड बैटिंग, वो किस पे करोगे, हाफ पर करोगे। हाफ मतलब 733 बैरल्स नहीं, उसका आधा। While hedging the number of future contract deal should be rounded off to the next higher integer. ठीक है, then how many contracts should it book? Number of contracts मांग, और कॉन्ट्रैक्ट साइज कितना, 100 बैरल्स। तो सुनना ध्यान से, टोटल रिक्वायरमेंट कितना है 733, पर हैज कितना करना, सिर्फ 50%, और एक कॉन्ट्रैक्ट कितने का है, 100 बैरल्स, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट निकल जाएगा 733 into 50% divided by 100। तो सर ये आ गया 3.66 कॉन्ट्रैक्ट। पर उसने कहा कि आप राउंडेड ऑफ कर लेना हायर साइड, तो आप बैटिंग करोगे कितने कॉन्ट्रैक्ट का, 4 कॉन्ट्रैक्ट का, या आप बैटिंग किस पे कर रहे हो, 400 बैरल। ठीक, हाँ बोलो, ठीक है ना यहां तक। कंपेयर, तो कितने कॉन्ट्रैक्ट करोगे, 4 कॉन्ट्रैक्ट। कौन सा position, long position. Compare the hedge and exposed part regarding the effective price per barrel and also compute the effective price per barrel for the whole requirement of August.
क्या बोल रहा है? ये बोल रहा है भाई आपने जो शर्त लगाया है, ध्यान से समझ, compare the hedged and exposed part regarding the effective price per barrel and also compute the effective price per barrel for the whole of the requirement. अब मैं अलग-अलग काम कर रहा हूं, अब ध्यान से समझना मेरी बात को। टोटल रिक्वायरमेंट कितना है सर? सेवन थर्टी थ्री। आपने 400 बैरल्स पर कौन सा पोजीशन लिया है? लॉन्ग। किससे बढ़ेगा तो फायदा? बोले रेट अगर बढ़ेगा, कहां था? 5668 से बढ़ेगा तो फायदा। ठीक, रेट एक्चुअल में क्या हो गया? फ्यूचर वाला रेट है सर 5788 हो गया, 5788। तो हमें फ्यूचर से कितने का फायदा है? अपसाइड बैटिंग थी, अप ही तो हुआ, तो कितने का फायदा? 5788 माइनस 5668 इंटू 400, तो सर हमें 48,000 का फायदा, 48,000 का फायदा हो गया। पहले मैं उन बैरल्स, उन चीजों की बात कर रहा हूं जो आपने हैज किया। तो 400 बैरल्स पे आपको कितने का फायदा होगा स्टॉक एक्सचेंज से? 48,000 का। अब 400 बैरल्स खरीदना तो पड़ेगा ऑयल, कितने रेट पे खरीदना पड़ेगा? 5570। इट मींस आपको 400 बैरल्स पे टोटल कितना पड़ेगा प्राइस टोटल। पहले 400 की बात करूंगा, फिर 333 की बात करूंगा, बिल्कुल ध्यान से समझना। इस पे क्या आपने हेज कर रखा है? यस, इस पे आपने हेज नहीं किया। तो अब सोचते हैं सर 400 बैरल्स मुझे खरीदना पड़ेगा 5570 पे, पर मुझे स्टॉक एक्सचेंज से एमसीएक्स से 48,000 रुपए मिल जाएगा। तो 400 बैरल्स पे मेरा कितना खर्चा हो रहा है? 400 into five five seven zero minus forty eight thousand, तो टोटल सर 21,80,000 खर्च हो रहा है। और एक बैरल्स का प्राइस क्या पड़ा सर? ये पड़ा 5450। और 333 पे तो आपने हैज ही नहीं किया, तो आपको कॉस्ट कितना पड़ रहा है सर? फिर तो जो भी रेट होगा उस पर खरीदना पड़ेगा 5570। इट मीन्स मैंने अलग-अलग बताया, जो हैज किया वो और जो हैज नहीं किया वो, उन दोनों का मैंने इफेक्टिव प्राइस आपको बता दिया। यहां तक ठीक है। वो बोल रहा है इसके अलावा आप टोटल 733 बैरल्स का इफेक्टिव प्राइस बताइए, तो वो कैसे बता सकते हैं? वो ऐसे बता सकते हैं, 21,80,000 इस पे 400 और 333 पे 5570।
टोटल मिलाकर कितना बैरल्स है? 733 का इफेक्टिव प्राइस कितना? Three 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 into five five seven zero plus इक्कीस लाख अस्सी हजार डिवाइडेड बाय सेवन, तो फिर ये पड़ा हमको 5504। जिन्होंने फ्यूचर कर रखा है काश उनके समझ में आ रहा होगा कि कैसे निकल रहा है इफेक्टिव प्राइस। पहले 400 का अलग निकाला, 333 का अलग निकाला, फिर दोनों मिलाकर मुझे टोटल 733 पे कितना खर्चा बैठ रहा है, तो 733 पे निकाला तो 55। अगर रेट ये हो जाए सर, अगर रेट ये हो जाए तो, तो फिर कर लो कि जैसे ये किया वैसे कर लो, वही किया होगा उन्होंने। मैं यहाँ पे आता हूँ सीधा, सर ये क्या चीज है, वो अमाउंट कितना लगाया वो बता रहा, उससे हमें मतलब नहीं है कि एक्सपोजर इन फ्यूचर वो बता रहा कि कितना किया। मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ, अगर 5788 हो जाए, 5455 हो जाए, इसकी बात नहीं करो, मैं इधर की बात करूँ, 48,000 का फायदा होता तो उस हिसाब से अगर 400 की बात करो, सिर्फ ये जो पार्ट है ये किस पे है 400, अगर 400 बैरल्स की बात करो तो इफेक्टिव प्राइस पड़ रहा 5450 और बचे हुए का क्या कर रहा 5570। अगर मैं ओवरऑल की बात करूं तो मुझे प्राइस कितना पड़ा 5504। मेहनत करना पड़ेगा। आप कहोगे तो इस क्वेश्चन को मैं डिटेल में करवा दूंगा, अगर आप कहोगे आपसे नहीं बनेगा तो, पर मुझे पूरी उम्मीद है कि आपसे बनेगा। ठीक है जी, हो जाएगा। हाँ बोलो, क्वेश्चन नंबर 14 देखें प्लीज। ये क्वेश्चन को कॉपी में बनाना, अच्छे से बनाना। ये जो किया ना कमोडिटी फ्यूचर आपको बहुत आता है यार, प्लीज कमोडिटी फ्यूचर करोगे अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 14 कुछ नहीं है, थ्योरेटिकल एफ निकालना और बताना आर्बिट्रेज। बस याद रखना कि इस क्वेश्चन में कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग यूज करो, बाकी और क्वेश्चन बस। इसने किस मेथड से किया था? डेल्टा हेजिंग मेथड से। मैंने डेल्टा हेजिंग मेथड करवा रखा है कि यस। वैसे इस क्वेश्चन को सी-, अ, ये तो सर वन मंथ, ये सॉरी, ये फ्यूचर का क्वेश्चन नहीं है, ये ऑप्शन का क्वेश्चन। और ऑप्शन में कौन सा क्वेश्चन है? बाइनोमियल वाला। और बाइनोमियल मॉडल याद है आपको? यस। बाइनोमियल में हमारे बाइनोमियल मॉडल को हम कौन-कौन सी मेथड से करते थे? रिस्क न्यूट्रल मेथड होता था, डेल्टा हेजिंग होता था, रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो होता था। अगर क्वेश्चन में कुछ ना बोले तो हम किससे करते थे? रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी अप्रोच से करते थे। इन्होंने किस मेथड से किया? इन्होंने डेल्टा हेजिंग मेथड से किया। आंसर एक ही आता है। तो डेल्टा हेजिंग तो ऑलरेडी मैं करवा चुका हूं। तो इसका मतलब सर क्वेश्चन में कुछ ना बोले तो आप बोल रहे थे सीए वाले बच्चों को कि आप रिस्क न्यूट्रल से करना। यस, पर हमें क्या बोल रहे हैं, आपको मैं बोलूँगा डेल्टा हेजिंग से करूँगा क्योंकि क्वेश्चन में डेल्टा हेजिंग से कर रखा है, पर जिनको डेल्टा हेजिंग में दिक्कत हो रही है वो रिस्क न्यूट्रल से कर लेना। पर प्लीज अगर आपको डेल्टा हेजिंग समझ में आता है, आता ही होगा, करवाया हूँ मैंने, तो आप डेल्टा हेजिंग से कर लेना प्लीज। डेल्टा हेजिंग पता है आपको, ये डेल्टा हेजिंग मेथड से किया, रिस्क न्यूट्रल से भी कर सकते हो, तो आंसर इतना ही। Question number 15, time pass question, in the money कब होता है, एट द मनी क्या होता है, आउट ऑफ द मनी क्या होता है, तो ये तो टाइम पास है, ये यूँ बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है एग्जाम में, जून 2016 में। ये कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन का पे ऑफ निकालना आराम से निकल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6, मुझे, मैं वही चीजें डिस्कस करूँगा जहाँ दिक्कत हो सकती है। क्वेश्चन नंबर 16 आसान क्वेश्चन है, आराम से हो। क्वेश्चन नंबर 17 अच्छा क्वेश्चन है, एक बार पढ़ूं कि क्या है। अ, एक सौ नब्बे रुपए अभी प्राइस है, 125 हो सकता है और 225 हो सकता है, मतलब बाइनोमियल है, ठीक है। तो बाइनोमियल है तो मांग क्या रहा, वो आपसे मांग रहा है कि आपको यूरोपियन कॉल ऑप्शन निकालना है। याद रखना यहाँ बोल भी रखा डेल्टा मेथड, निकाल लोगे, निकाल लोगे, मुझे मालूम है निकालोगे। नई प्रॉब्लम है तो मुझसे पूछना, मैं ये क्वेश्चन मैंने करवाया हूँ क्लास में। अच्छा 12 नंबर का क्वेश्चन आया था सर दिसंबर 2021 का, प्लीज इसको भी कर लेना, कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में, आराम से आपसे हो जाएगा। मैंने एक क्वेश्चन करवाया हूँ रिवीजन वीडियो में, मिस्टर दयाल वाला क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन है ये। वैल्यू ऑफ पुट निकालना, जब कॉल का प्रीमियम मिल जाएगा तो पुट कॉल पैरिटी से वैल्यू ऑफ पुट निकाल लेंगे, ठीक है, हो जाएगा क्वेश्चन। आंसर आंसर दिया हुआ पर मुझे पता है आप कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं हो। क्वेश्चन नंबर 18 अच्छा क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर कमोडिटी फ्यूचर का है, मैं बात कर रहा हूँ कमोडिटी फ्यूचर, ठीक। तो ये क्वेश्चन अभी अभी आया है अगर देखा जाए तो, दिसंबर 2021 का क्वेश्चन है, 12 नंबर का क्वेश्चन है। देखिए क्या है, कमोडिटी फ्यूचर का मेरा मन कर रहा है यार और एक क्वेश्चन करवा देता हूँ, तो ये वाला करवा देता हूँ, ठीक। कमोडिटी फ्यूचर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखा, an Ayurvedic product is manufactured by A with turmeric as the basic, ठीक है, रिक्वायर कितना केजी है, पचास हजार केजी, पचास हजार केजी का रिक्वायरमेंट है, पचास हजार कितने, 3 मंथ में। अभी क्या चल रहा है, 7380 पर क्विंटल, ये लो, ये दिया केजी और ये दिया क्विंटल, और एक क्विंटल में कितना केजी होता है, 100 केजी।
फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है सात हजार चार सौ। बस मुझे इतना बता दो, सात हजार चार सौ लॉन्ग पोजीशन लेना है कि अपसाइड बैटिंग? सर रिक्वायरमेंट है तो बढ़ने का डर, तो सर लॉन्ग पोजीशन होगा in future market. Yes, long position, upside betting. Spot market में कौन सा, फ्यूचर मार्केट में कौन सा लॉन्ग, अभी कौन सा पोजीशन होगा शॉर्ट? भाई अपोजिट ही पोजीशन होता है ना, ये तो मैं करवाया हूं। फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट थ्री मंथ है सात हजार चार सौ, वन कॉन्ट्रैक्ट होता है दस मैट्रिक टन का और एक टन में होता है एक हजार के जी, मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट कितने का है? दस हजार के जी का। एक कॉन्ट्रैक्ट है दस हजार के जी, मार्जिन कितना दिया है? बारह परसेंट। एक क्विंटल में होता है सौ के जी। बाप रे, कितना परसेंट हैज करना चाहते हैं? सिक्सटी परसेंट हैज करना चाहते हैं। तो जरा हेजिंग कितना करना है देखें सर, पचास हजार के जी का सिक्सटी परसेंट, के जी में ही काम कर लेते हैं ना, पूरा की पूरा केजी में काम करता हूँ, टेंशन। तो सर पचास हजार इंटू सिक्सटी परसेंट, तो सर तीस हजार के जी को हमको हैच करना है और एक टन में होता है सर दस हजार के जी, तो टोटल मिलाकर तीन कॉन्ट्रैक्ट हमको क्या करना पड़ेगा, लॉन्ग की शॉर्ट बढ़ने वाला है तो लॉन्ग करना पड़ेगा। ठीक, पहला काम वो क्या बोला, ये शॉर्ट है कि लॉन्ग है वो बताओ, तो वो तो आप बताओ तो कि शॉर्ट है स्पॉट, स्पॉट मार्केट में और लॉन्ग लेंगे हम फ्यूचर मार्केट में, इसमें दिक्कत। पॉइंट नंबर टू क्या बोल रहा है, how many future contract should be transacted, three contract. ठीक, will he buy और सेल फ्यूचर, बाय फ्यूचर मतलब long position. What is the amount, margin कितना लगेगा, ये एक नई चीज पूछा भाई, मार्जिन कितना लगेगा। मार्जिन की बात करो, मार्जिन के लिए कितना परसेंट बोल रहा, बारह परसेंट। तो कैसे निकलेगा मार्जिन सर, तीस हजार के जी और एक केजी का प्राइस है सेवेंटी फोर हंड्रेड, एक केजी का नहीं एक क्विंटल का है, मतलब ये सौ केजी का, मैं एक केजी का निकालूं सेवेंटी फोर, कितना परसेंट, बारह परसेंट, मार्जिन का अमाउंट हो जाएगा तीस हजार इंटू सेवेंटी फोर इंटू बारह परसेंट, दो लाख छसठ हजार चार सौ, दो लाख छसठ हजार चार सौ मार्जिन के तो कोई दिक्कत होगी क्या? आगे पॉइंट नंबर वन और टू तो हो गए। At the end of three month अगर प्राइस हो जाए सात हजार चार सौ पचास पर quintal, what is the effective price he would pay for the quantity has with future and what is the benefit by the future contract. अब इंपॉर्टेंट है, आपने बैटिंग किया है कितने के हिसाब से, सेवेंटी फोर के हिसाब, और रेट कितना हो गया seventy four point five zero. क्या आप जीत गए? यस। कितने रुपए से आपको फायदा हो गया?
सर फायदा हो गया, टोटल बैटिंग कर रहे थे हम तीस हजार के जी और फायदा हो गया पॉइंट फाइव का, तो टोटल फायदा हो गया हमको पंद्रह हजार रुपए का, सही है ना? हाँ ठीक, पंद्रह हजार रुपए का फायदा। अब हमको पचास हजार के जी खरीदना पड़ेगा, किस रेट से खरीदना पड़ेगा यहाँ कुछ नहीं बताया, तो मान लो कि यही आपका प्राइस है, तो सर वो खरीदना पड़ेगा हमको seventy four point five zero से, तो पचास हज़ार into seventy four point five, तो टोटल खर्च करने पड़ेंगे हमको thirty seven lakh twenty five thousand, उसमें से हमको पंद्रह हज़ार मिल गया, माइनस पंद्रह हज़ार, तो total thirty seven lakh ten thousand cost पड़ा, कितने का पड़ा? पचास हज़ार के जी का पड़ा, डिवाइडेड बाय पचास हज़ार, तो टोटल सेवेंटी फोर पॉइंट टू हमको कॉस्ट पड़ा, क्विंटल में बोलो तो seven four two zero cost पड़ा, इफेक्टिव प्राइस। पर इफेक्टिव प्राइस जो निकला है उनका वो कितना निकला है? सेवेंटी फोर हंड्रेड ही निकला है। ऐसा क्यों होगा होगा? What is the effective price he would pay for the quantity has, ये शब्द निकाल, बोले ओवरऑल की बात मत करो, आप तीस हजार केजी पर कितना इफेक्टिव प्राइस पड़ा ये बताओ। तो भाई ठीक है, तीस हजार केजी हम खरीदेंगे सिर्फ और सिर्फ किसका, जो क्वांटिटी हैज हुआ उसका इफेक्टिव प्राइस पूछ रहा है, मैं टोटल का निकाल रहा था। तो तीस हजार इंटू कितना सर, तीस हजार into seven four seventy four point five zero, तो सर ये आ गया बाईस लाख पैंतीस हजार, इसमें से माइनस कितना कर देंगे पंद्रह हजार जो, जो हमें मिला, तो टोटल हमको बाईस लाख बीस हजार पड़ा। ये कॉस्ट कितने पे पड़ा, तीस हजार पे, आंसर उतना ही आएगा। तो सर सेवेंटी फोर पड़ा, क्विंटल में कितना पड़ा, सेवेंटी फोर हंड्रेड क्विंटल पड़ा। ठीक है, याद रखना किससे सिर्फ और सिर्फ किसका इफेक्टिव प्राइस पूछ रहा था, क्वांटिटी है जो हेज किया उसका, तो जो हेज किया उसका बता दिया। पॉइंट नंबर थ्री हो गया। Point number independent of three, three के अलावा अगर price seven three five zero हो जाता है तो बताओ इफेक्टिव प्राइस क्या हो जाएगा, हो जाएगा ये भी। Point number four, suggest two other way in which, और फिर थ्योरी पूछे कि आप कैसे कर सकते हो और काम, तो हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, बहुत सारी चीजें लिखना हो लिख सकते।
क्वेश्चन नंबर 19, 10 नंबर का, ये भी दिसंबर 2019 में आया और ये भी कमोडिटी फ्यूचर का क्वेश्चन है और ये आई सी एम ए इंस्टीट्यूट ने गलत करके रखा मेरे हिसाब से। एक बार देखें, बात समझेंगे। टोटल रिक्वायरमेंट कितना है सर? 3000 केजी। प्राइस बढ़ रहा है, ठीक है, मतलब लॉन्ग पोजीशन लेंगे। स्पॉट प्राइस है 5100 हमारे काम की चीज, फ्यूचर प्राइस है 5200, तो हम प्राइस बढ़ने का डर है तो हम कहेंगे कि 5200 से ऊपर जाएगा, हमें डर है कि बढ़ेगा तो चलो बढ़ने पे बैटिंग कर लिया कि 5200 से ऊपर जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत है कि कोई दिक्कत नहीं। मैं नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट पे नहीं जा रहा हूँ अभी। Since the merchant wants to hedge half of his requirement, मतलब वो 1500 केजी पर बैटिंग करेगा और 1500 केजी अनकवर्ड रहेगा and leave the remaining half uncovered. Explain his position and the gain or losses in the spot and future, the number of future to be traded, the effective price per kg. Important है, effective price per kg for entire requirement if half in man. यहाँ गलती किया, क्या गलती किया सुनना सीए में, और इसको मैं कहूँगा कि आप गलत मत करना क्योंकि इसकी वजह से पूरे क्वेश्चन गलत हो जाएगी, तो बिल्कुल ध्यान से समझना काम कैसे होगा। अगर मुझे इफेक्टिव प्राइस निकालना होता तो मैं कैसे निकालता? पहले प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है। अगर फ्यूचर प्राइस 5400 हो जाए तो गेन 5400 माइनस 5200 इंटू कितना केजी? 1500। इसमें कोई दिक्कत है क्या? इसमें कोई दिक्कत नहीं हो। दो सौ इंटू पंद्रह सौ, तो सर आंसर आएगा 3 लाख रुपए का गेन होगा। ठीक है, अब पूरा 3000 केजी हमको किसके हिसाब से खरीदना पड़ेगा? 5250। तो मेरे जेब से कितना पैसा जाएगा सर? ये तो बहुत सारा हो गया, एक करोड़ सत्तावन लाख कितना पैसा जाएगा खरीदने में, लेकिन मुझे जो मैंने जीता हूँ वो मुझे मिल जाएगा। इसमें से माइनस कितना कर देंगे? 3 लाख।
तो टोटल एक करोड़ चौवन लाख पचास हजार, ये मेरे जेब से जा रहा है, ये कितने केजी पे जा रहा है? तीन हजार केजी पर। तो इफेक्टिव प्राइस कितना आ जाएगा? फाइव वन फाइव सिक्स इसमें, ठीक है, यही होना चाहिए आंसर। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो बाकी क्वेश्चन गड़बड़ हो जाए। सीएमए इंस्टीट्यूट ने इस क्वेश्चन को कुछ अलग ही तरीके से कर, और यही क्वेश्चन, सिर्फ यही क्वेश्चन, बाकी क्वेश्चन ठीक है, कमोडिटी फ्यूचर के बाकी क्वेश्चन ठीक है। सीएमए इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा है, उनका ये कहना है यार पंद्रह सौ केजी हमने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया है जो कि हमें पांच हजार चार सौ का मिलेगा, और जो बचा हुआ पंद्रह सौ केजी है उसको हमको पांच हजार दो सौ पचास का खरीदेंगे, क्योंकि इस पे तो ऑलरेडी आपने कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं और इसको तो आपको जो भी मार्केट में रेट होगा उस पर खरीदना पड़ेगा। डिवाइडेड बाय टोटल कितना केजी है, तीन हजार केजी। तो पंद्रह सौ इंटू पाँच हजार चार सौ एम प्लस और पंद्रह सौ इंटू पाँच हजार दो सौ पचास M plus M R C divided by, तो उस हिसाब से उसका कहना हमें पड़ा पाँच हजार तीन सौ पच्चीस का, जो कि गलत है। कि पाँच हजार चार सौ नहीं पाँच हजार दो सौ होना चाहिए ना, इस पे थोड़ी बैटिंग कर रखा, आपने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट पाँच हजार दो सौ पे किया है, तो फिर से करना पड़ेगा। पंद्रह सौ इंटू पाँच हजार दो सौ एम प्लस और पंद्रह सौ इंटू पाँच हजार दो सौ पचास M plus M R C divided by तीन हजार, तो उसका आंसर आ रहा है पाँच हजार दो सौ पच्चीस इफेक्टिव प्राइस। ये गलत है मेरी नजरों में, एक्चुअल में निकाला जाता है ऐसे, क्योंकि सीएमए इंस्टीट्यूट ने बाकी सारे क्वेश्चन ऐसे निकाला जैसे हम निकाल रहे हैं। इस क्वेश्चन के अलावा इस क्वेश्चन में देखो आंसर पाँच हजार दो सौ पच्चीस आया होगा, ये पाँच हजार दो सौ पच्चीस निकाला, ये गलत है भाई, ऐसे नहीं किया जाए। तो मैं इस क्वेश्चन को, सिर्फ इस क्वेश्चन को कहूंगा कि प्लीज आप ऐसे मत करना, क्योंकि बाकी सारे कमोडिटी फ्यूचर के क्वेश्चन वैसे ही कर रहे हैं जैसे ये वाला क्वेश्चन। ठीक, डाउट्स आएगा तो पूछ लीजिएगा, अभी तो मैं बहुत ज्यादा टाइम इस पर दे नहीं सकता, थोड़ी थोड़ी बातें भर कर। ठीक है सर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके इंस्टीट्यूट का favourite question, call option put option, price दे देगा, कहेगा कॉल का पे ऑफ निकालो, पुट का पे ऑफ, बच्चों वाला क्वेश्चन हो जाएगा इस मैटर पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में कुछ स्पेशल बात है कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में भी कुछ स्पेशल बात नहीं, ठीक है। नॉर्मल फ्यूचर का क्वेश्चन है और थियोरेटिकल फ्यूचर प्राइस निकालना है और कंपैरिजन करना है कि हमें सेल करना है फ्यूचर की बाय करना है फ्यूचर, और उसके हिसाब से फिर आर्बिट्रेज निकालना। ट्वेंटी वन में कुछ बात नहीं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू भी सेम क्वेश्चन है, इसमें भी थियोरेटिकल एफ निकाल के काम करना है, मेरे ख्याल से इसमें भी प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री अच्छा क्वेश्चन है, इसको देखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री अच्छा क्वेश्चन, चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में क्या है। पोर्टफोलियो दिया, प्राइस दिया, बीटा, बीटा मैनेजमेंट का क्वेश्चन था, इंडेक्स फ्यूचर दिया दस हज़ार दो सौ पचास और इंडेक्स का दिया hundred. Compute the existing portfolio beta up to two decimal places, तो वो तो निकल ही गया होगा। और पोर्टफोलियो का बीटा कितना निकल गया वन पॉइंट टू वन, पोर्टफोलियो का बीटा निकल गया वन पॉइंट टू वन, वो आप निकाल लोगे, उस मैटर पे मैं ज्यादा बात नहीं करूँ। आगे क्या लिखा, find the number of contract stock future to be bought और सोल्ड। अगर पोर्टफोलियो बीटा कितना मेंटेन करना, पॉइंट एट हो जाएगा, पॉइंट एट में दिक्कत नहीं। थ्री पॉइंट एट क्या है, हालाँकि इसमें कुछ नहीं करना था, ये वाला जो है ना, ये वाला पार्ट अलग है, ये बी के साथ नहीं है, वाट ये अलग से लिखा, what will be the proportion of market value of investment. मैं पहले इसकी बात करूं, टोटल पोर्टफोलियो मेरा है कितना सर, टोटल पोर्टफोलियो है पांच हजार दो सौ लाख, पांच हजार दो सौ लाख। टारगेट बीटा कितना है पॉइंट एट और बीटा ऑफ पोर्टफोलियो कितना है one point two one. Number of contract का हमारा फॉर्मूला एफ कितना है दस हजार दो सौ पचास और कॉन्ट्रैक्ट का साइज कितना है सौ इंटू वन, तो नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट देख ले, point eight minus one point two one lakh divided by, तो सर दो सौ आठ कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट होगा, ये तो निकल गया, इसमें दिक्कत नहीं है, मैं कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ इसलिए मैं करवा रहा हूँ। दो सौ आठ कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट होगा, it means आप कितना पैसा लगाओगे फ्यूचर में। सर हम लगाएँगे दो सौ आठ कॉन्ट्रैक्ट इंटू दस हज़ार दो सौ पचास प्राइस है इंटू सौ, इतना पैसा लगाएँगे। कितना पैसा लगाएँगे जरा देख लेते हैं, कौन सा पोजीशन लोगे शॉर्ट, दो सौ आठ इंटू दस हज़ार दो सौ पचास इंटू सौ, तो सर टोटल लगाएँगे हम ट्वेंटी इक्कीस सौ बत्तीस लाख। कितना पैसा लगाओगे? ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत कौन सा पोजीशन लोगे? शॉर्ट। लेकिन यार मार्जिन भी तो जमा करना पड़ता है। यहाँ से अलग है क्वेश्चन। और मार्जिन कितना जमा करना पड़ेगा? दस परसेंट। तो मार्जिन जमा करना पड़ेगा दस परसेंट इंटू दस परसेंट। तो टोटल दो करोड़ तेरह लाख। इतना भी इन्वेस्टमेंट, जो इन्वेस्टमेंट है पाँच हजार दो सौ लाख, ये तो है ही है इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट ही तो एक प्रकार से, साथ में मार्जिन भी तो एक प्रकार से इन्वेस्टमेंट है। यस, दो सौ तेरह लाख। तो बोल रहे टोटल इन्वेस्टमेंट कितने का है? बस पाँच हजार। तो सर टोटल इन्वेस्टमेंट है हमारा पाँच हजार चार सौ तेरह लाख। ये वाला पॉइंट जो पूछ रहा ना उसके लिए काम हो रहा है। तो बताओ बोले एक्स का कितना प्रोपोर्शन, टोटल इन्वेस्टमेंट है इतना, उसमें एक्स में का कितना प्रोपोर्शन है, वेट पूछ रहा है सर एक्स में कितना पैसा लगा, एक्स में लिखा लगा सोलह सौ लाख, तो परसेंटेज निकल सकता है क्या? टोटल एक्स में पैसा लगा है सोलह सौ लाख, टोटल इन्वेस्टमेंट है पांच हजार चार सौ तेरह लाख बीस हजार, परसेंटेज में निकाल लेते हैं वेट। तो सर ये निकला है twenty nine point five five या फाइव सिक्स परसेंटेज। बस यहाँ कोई दिक्कत नहीं, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वॉन्ट्रैक्ट निकालूंगी, ये वाला लास्ट वाला पॉइंट जो चिपका है ना इसके लिए मैंने करवाया हूँ, बाकी और कुछ नहीं। इट मीन्स यहाँ आ गया है twenty nine point five five percent, thirty percent. अगर बीटा वन पॉइंट रखना है तो फिर ये निकाल लोगे आप, अब निकाल लोगे, ठीक है। इस क्वेश्चन में कुछ खास बात नहीं थी, सिर्फ बस आपको ध्यान रखना था कि ये वाला लास्ट में क्या पूछ रहा वो मैंने बताया। 23, 24 तो हो जाएगा, 24 में कुछ खास बात नहीं है। कमोडिटी फ्यूचर का और कमोडिटी फ्यूचर के मैंने दो तीन क्वेश्चन डिस्कस कर लिए, तो जैसे करवा रहा था वैसे कर लेना। क्वेश्चन नंबर 25 में रिपीट क्वेश्चन है, फिर फ्यूचर का क्वेश्चन है, आराम से हो जाएगा। इसको भी मैंने ऑलरेडी रिवीजन में कवर करवा रखा तो प्रॉब्लम नहीं जाएगी, ये भी क्वेश्चन बन जाएगा। कमोडिटी एक फ्यूचर का क्वेश्चन है, फ्यूचर कमोडिटी फ्यूचर नहीं, नॉर्मल फ्यूचर का क्वेश्चन है। इसमें थियोरेटिकल एफ निकालना होता है और फिर उसको उसमें आर्बिट्रेज निकालना होता है। ये क्वेश्चन रिपीट क्वेश्चन है, फिर से नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, ये क्वेश्चन यार बार बार रिपीट हो रहा है, आपको भी दिख रहा है ना, दिसंबर 2008 नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वाला क्वेश्चन। पहले पोर्टफोलियो भी कितना निकालोगे, फिर बीटा मैनेजमेंट से नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में कुछ खास बात है क्या? ये दिया है। तो इसमें सबसे पहले आपको एफ निकालना पड़ेगा, थ्योरेटिकल एफ, और देखना पड़ेगा कि फ्यूचर खरीदना अच्छा है कि नहीं। अच्छा क्वेश्चन है, अगर देखो तो ये क्वेश्चन हमसे बन जाएगा कि आराम से बन जाएगा। इस क्वेश्चन में कुछ खास बात नहीं थी। द करंट स्पॉट दिया है तीन हज़ार तीन सौ, थ्योरेटिकल एफ निकालना है ई पॉइंट जीरो सेवन फाइव करके थ्योरेटिकल एफ निकालोगे और थ्योरेटिकल एफ आ जाएगा three five five seven point three five five seven लिख देता हूँ मैं, ये आ गया थ्री फाइव फाइव सेवन। और उसका कंपैरिजन किससे करेंगे, एक्चुअल एफ। एक्चुअल एफ कितना दिया, एक्सपेक्टेड प्राइस ये हो जाएगा, the company want to has, actual F है तीन हज़ार पाँच सौ। क्या करे, आज ही खरीद के रख रहे कि बाई करे फ्यूचर, फ्यूचर बाई करेंगे, फ्यूचर इज अंडर प्राइस, ये पूछा पॉइंट नंबर टू में। और फिर उसके बाद उसने कहा कि अगर प्राइस ये हो जाए तो बताओ इफेक्टिव प्राइस क्या होगा, वो आप निकाल लोगे। कमोडिटी फ्यूचर सीखने को क्या मिल रहा है, कमोडिटी फ्यूचर के बड़े सारे question number twenty eight, theoretical minimum price वाला क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन सीए में नहीं मिलेगा, ये क्वेश्चन सीए में नहीं मिलेगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, प्लीज आप इसको देखकर जाना। जिन बच्चों ने क्लास लिया है मैंने करवाया हूँ थ्योरेटिकल मिनिमम प्राइस, और मैंने कैसे करवाया था, कॉल ऑप्शन किसका पूछा है, पुट ऑप्शन। तो पुट ऑप्शन का, कॉल ऑप्शन का वैल्यू तो ये होता ना, ऐसे पुट ऑप्शन में एक्सरसाइज प्राइस आपका ज्यादा होना चाहिए और ये कम होना चाहिए, बस ये थ्योरेटिकल में ये क्वेश्चन मैंने करवाया हूँ तो कर लोगे। इस क्वेश्चन में कुछ नहीं है, प्लीज ये क्वेश्चन कर लेना, रिवीजन में नहीं है कवर, प्लीज कर। फिर वही कमोडिटी फ्यूचर आराम से हो जाएगा, आराम से हो जाएगा भाई। फिर यही आपका नॉर्मल फ्यूचर वाला क्वेश्चन है, थ्योरेटिकल एफ निकालना है और डिसाइड करना है कि बाई करना है कि सेल करना है फ्यूचर। ये आपका नॉर्मल रिवीजन में कवर है ऑलरेडी, ये रिवीजन में कवर है। नॉर्मल ऑप्शन का क्वेश्चन है जिसमें कॉल और पुट दोनों खरीद लेते हैं, अगर प्राइस ये हो तो क्या होगा, ये रिवीजन में कवर्ड है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू डिविडेंड वाला क्वेश्चन मान रहा है। वैसे ये क्वेश्चन यहाँ नहीं करवाना चाहिए, ये जीरो बोल रहा है कि मधुमिता रिसीव करने वाला 120 लाख डिविडेंड और कब मिलने वाला है, चार महीने।
120 लाख मिलने वाला कब? चार में। और इसके अलावा 220 लाख रुपए मिलने वाला है यहाँ बारह महीने में, ठीक, एंड में, ठीक है। What is the present value of such interest and dividend? बोले इसका आप प्रेजेंट वैल्यू निकाल सकते हैं कि आराम से निकाल सकते हैं, बस कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग यूज करना, पर रेट तो चाहिए ना सर, और रेट ले लेना 13.5%। चलो 13.5% का चार महीने का प्रेजेंट वैल्यू 13.5 into four by twelve divided by hundred. तो sir E zero point zero four five से प्रेजेंट वैल्यू करेंगे, इसका ई zero point one three five से प्रेजेंट वैल्यू करेंगे, उसका फैक्टर दिया होगा क्वेश्चन में, दिया है, याद रखना ये मत ले लेना, ये वाला लेना, और इसका फैक्टर पॉइंट वन थ्री फाइव का फैक्टर ये दिया है, ये वाला ले लेना, और इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेना। सर हम, अ, 4096 वाले से करेंगे तो वैल्यू अलग आ सकता है, जो दिया है वो करना है, जो मेंशन है क्वेश्चन में, क्वेश्चन पेपर में उसके हिसाब से करना, अपना दिमाग मत चलाना कि नहीं हम 4096 से करके देखें कि वैल्यू सही है कि नहीं, मत करो, ठीक। ये तो कुछ और ही दिया है, पता नहीं, छोड़ो, जो दिया है वो लेना, बस बात कर। तो नॉर्मल ये तो डेरिवेटिव का क्वेश्चन ही नहीं, ये तो प्रेजेंट वैल्यू वाला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 33, फिर कमोडिटी का फ्यूचर का क्वेश्चन। तो भाई साहब एक बात तो समझ में आ गई मुझको, डेरिवेटिव में आपके लिए commodity market most important, please. CA में उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सीए में तो यार एक आध दो क्वेश्चन हो गए कमोडिटी फ्यूचर के, पर सीएमए में बहुत सारे क्वेश्चन हैं। तो आप कमोडिटी फ्यूचर पे, और मैं टेस्ट पेपर भी लूँगा ना आपका, तो कमोडिटी फ्यूचर के पक्का पक्का क्वेश्चन होंगे। तो कमोडिटी फ्यूचर के क्वेश्चंस प्लीज करोगे, अच्छे से करोगे, अच्छे से बनाओगे, वहाँ से क्वेश्चन बाकी हो जाएगा, इसमें भी कुछ नहीं। कमोडिटी फ्यूचर पे मैं बात नहीं कर सर, इस क्वेश्चन में कोई खास बात नहीं, पहला क्वेश्चन किया था वही वाला क्वेश्चन है ये भी नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट वाला और आसानी से बन जाएगा, ये भी कमोडिटी फ्यूचर का, ये भी आसानी से बन जाएगा, कुछ नहीं है, जो अलग होगा वो मैं करूँगा। ये भी कमोडिटी फ्यूचर का, ये भी इजीली बन जाएगा। तो सर आपने उड़ा उड़ा के पढ़ाया, उड़ा उड़ा के नहीं पढ़ाया सर, बस मैं ये बताने की कोशिश कर रहा था आपको कि सीएमए इंस्टीट्यूट और सीएमए सीए इंस्टीट्यूट में क्या अंतर है। ये जो क्वेश्चन दिया है मैंने एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ा हूँ पास्ट ईयर्स क्वेश्चन के, तो आपको ये शीट अच्छे से करना है।
अंतर आपको समझ में आएगा। दो चार बातें जो काम की चीज है कि आपको डेरिवेटिव में सिर्फ और सिर्फ कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग ही यूज करना, बस, ठीक है, बाकी और कुछ स्पेशल नहीं है। दूसरी चीज काम की चीज ये निकल रही है कि कमोडिटी फ्यूचर के क्वेश्चंस आते हैं, उसको अच्छे से, जिन क्वेश्चंस में डाउट्स आएगा तो आप ग्रुप में पूछ लेना, ग्रुप में आप ऑलरेडी ऐड हो गए मेरे ख्याल से। कल टेस्ट होगा, टारगेट ये कि आज इसको देखोगे, क्वेश्चन बनाना प्लीज, मैंने जैसे करो किया है अगर वैसे हवा में बनाऊँगा ना कैलकुलेटर से तो नहीं होने वाला। क्वेश्चन बनाओगे, आज का टाइम है आपके पास, कल टेस्ट होगा, आ, सुबह ही पेपर अपलोड हो जाएगा, दिन भर का टाइम है, आप पेपर देख सकते हो, दे सकते हो, ईमानदारी से देना प्लीज़, कॉपी मत करना। पेपर मैं खुद चेक करूँगा तो मैं बताऊँगा कि कहाँ कहाँ गलतियाँ हो रही है, प्रेजेंटेशन कैसा है। पेपर कब तक सबमिट करना है, पेपर कल रात तक सबमिट कर सकते हो, कल सुबह ही पेपर अपलोड हो जाएगा, कल रात तक पेपर आपको सबमिट करना है। उसके बाद परसों का क्या टारगेट रहेगा वो मैं ग्रुप में बता दूँगा। परसों आप इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का रिवीजन करोगे, क्योंकि दो ही घंटे का लेक्चर है तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं। उसके बाद मैं क्वेश्चन अपलोड करूँगा और उसके अगले दिन ही टेस्ट हो जाए। ठीक, पहले कल की बात कर लें, कल टेस्ट है डेरिवेटिव का, फिर ग्रुप में डिस्कशन कर लेंगे जो भी। तो थैंक यू सो मच. इस शीट को अच्छे से करके जाना है, कुछ करो मत करो, दो काम करो प्लीज़। एक जो मैंने रिवीजन करवाया हूँ डेरिवेटिव का वो देखिए, एक जो ये मैंने आपको क्वेश्चन शीट दे रखा है ये देखिए, बस यही काम हर चैप्टर में ऐसा चलेगा। हर चैप्टर में कैपिटल बजटिंग और लीजिंग का मैं पूरा रिवीजन करवाऊँगा, बाकी तो मेरे रिवीजन वीडियो है ही ऑलरेडी। ठीक है, thank you so much, bye bye, कल मिलते हैं, ऑल द बेस्ट कल के लिए। कोई डाउट्स होता है तो ग्रुप में मुझसे पूछिए, मैं आपको जवाब दूँ। ठीक है, आज का टाइम है, जितना डाउट से पूछ सकते हो। Thank you so much, bye bye.